दिल्ली से 2000 किलोमेटर तूर नॉर्थ इस्ट इंडिया में जितना भी माउंटेन पास है उसके अंदर सबसे लकप्रियों एंड चार्चित पास है सेला टॉप यानि सेला पास जस्बन्थ सिंग रावात देल्टा कमपानी का राइफेल मैन इंडियान आर्मी सोल्जर 1962 इंडो चाइना वार चीनी सेना उरनाचल प्रदेश पूरा तावांग में कपचया करके सेला टॉप तक आ गया सेला टॉप में कवर देने के लिए उस टाइम मौझूद थे तीन इंडियान आर्मी राइफेल मैंट एंड उसका टीम लेकिन सेला टॉप के उस वार में जस्बन सिंग रावत का छोड़के बाकी दो राइफेल मैंट एंड उसका टीम सहीध हो गए आकेले जस्बन सिंग रावत तीन दिन तक ना कुछ खाए फिए आकेले तीन सो चीनी साइनिक मार गिराए लोकल लोगों का कैना है जस्बन सिंग का उस जंग में मौझूद थे मोनपा कम्युनिटी दो लेड किया नूरा एंड सेला नोरा एंड सिला जस्बन सिंग रावत को बहुती ज़्यादा प्यार करते थे अकेले जस्बन सिंग रावत को खाना एंड पानी दे के लोकल गाउं से हेल्प किया था नोरा एंड सेला तीन दिन में 300 चीनी सेना मारके चीनी सेना नोरा को पकड लिया जस्बन सिंग रावत को खायल किया एंड जस्बन सिंग रावत देश के लिए सर्वच वलीदान दिये जस्बन सिंग रावत का मृत्तु का खबर जैसे सेला के पास पहुँचा सेला ने सेला टॉफ की पहाडियों में जाके खुद खुशी किया उस टाइम से ही ए पासिस का नाम करन हुआ है सेला पास। कहते हैं जस्वन सिंग रावत आज भी सेला टॉप में ड्यूटी करते हैं। आप सेला टॉप कैसे पहुँचोगे। सेला पास का नियारेस्ट एरपोड एन स्टेशन गोहाटी स्टेशन के बाहर 1,800 रुपे दे के सेयर कर या फिर 5,000 पार डे के हिसब से प्राइवेट कर हायर करके आप सेला टॉप तक आ सकते हो। गोहाटी से सेला टॉप का डिस्टेन से 400 किलोमेटर मैं अपना 6 फ्रेंट के साथ पहले कोलकता से 1,000 किलोमेटर ट्रेन जाननी। उसके बाद गोहाटी से प्राइवेट कार हायर करके पहले दिन भालुक पंग, नेक्स्ट दिन सैंक्ती भैली होके सेला टॉप क्रोस करके तावं गये थे। और नचल प्रदेश सैंक्ती भैली में है हम लोगों का आज 3rd डे। सैंक्ती भैली एंड सैंक्ती भीलेज एक्स्प्लोर करने के बाद हम सब लोग रेडी हो गये थे सेला टॉप जाने के लिए। आज हम सब लोग बहुत खुश थे क्योंकि आज हम लोग स्नो देखेंगे। सैंक्ती भैली से सेला टॉप का डिस्टेंस है 75 किलोमेटर। दोनों साइट एक खुबसुरत पाहाड और पाहाडों के बीचों बीच एक खुबसुरत सा रास्ता। एक सीटी है एंड दिरंग से सिला टॉफ का डिस्टेंस है 62 किलोमेटर सिला टॉफ के पहले एक आखरी बड़ा सीटी है आपको इधर होमस्टे आप्सेन मिल जाएका एक दिन में आप गुवाहाटी से तावं का साफर अगर आप नहीं कर पाओगे तो आप एक दिरंग में लोग रुके थे नाइक मदंग वार मेमोरियाल 1962 इंदो-चाइना वार में जितना भी सोल्जर सहीध हुए उनका मेमोरी में ये वार मेमोरियाल का निर्मन हुआ ये है बुद्धिस्ट फ्यागोडा स्कल्प्चर इसका हाइट है 25 फिट बुद्धिस्ट काल्प्चर का लेफ्ट और राइट साइट में वार में जितना भी सोल्जर सहीध हुए थे उनका नाम में एक लोहे का प्लेट के उपर लिखा है वार मेमोरियल गेट के आगे पारकिंग फेसिलिटी एंड टॉइलेट फेसिलिटी भी एबिलिबिल है दिरंग से 44 किलोमेटर के बाद बैसाखी बोलके एक प्लेस में आर्मी कैंटिन है आपको इधर ब्रेकपस्ट लांच एंड वास्रूम फेसिलिटी भी मिल जाएगा धिरंग के बाद एंड सिला टॉप के पहले ये लास्ट SBI ATM है आप अगर चाहो तो इधर से आपना पैसा उज़रोल कर सकते हो पहारी रास्ते पे भूग बहुत लगता है इसलिए हम सब लोग आर्मी केंटेन के अंदर गए कुछ खाने के लिए भेज मोमो 40 रूपीस, डबल एक अमलेट 25 रूपीस, भेज मैगी 30 रूपीस और भी बहुत सारा खाने का आइटेम आपको इधर रिजनेबिल प्राइस में मिल जाएगा मैं इधर 60 रूपे देके दो प्लेट भेज मैगी लिया था मैगी का टेस्ट बहुत अच्छा था और मेरा फ्रेंट लोग खाया भेज मोमोस मेग सियोर आप खाना खाने के बाद वेस्ट हुआ खाना प्लेट आप डास्बिन में ही फेकिए बैस्ट की आर्मी केंटीन में आर्मी यूजफुल बहुत सारा सामन सेल होता है प्राइस रिजिनेबिल है आप चाहो तो इधर से कुछ गीप टाइटेन कुछ सामन पार्चिस कर सकते हो इधर दो तीन आर्मी केंटीन है मैं और एक केंटीन से लिया था भेज पाकोडा और इधर बहुत कुछ आप सामन पार्चिस भी कर सकते हो मैं तावांग से बापस जाते टाइम इधर से कुछ पार्चेस करके लेके जाओंगा वैसे आप सिला पास के आगे ए बैसाखी में रूख के सपिंग या फिर आप इधर से ब्रेकफास्ट लांज भी कर सकते हो प्राइस बहुत रेजिनेबल है बैसाखी में आदा घंटा रुखने के बाद हम सब लोग रेडी हो गए थे आगे रिष्टनेशन के लिए जैसे जैसे हम लोग आगे जा रहे थे रास्ते का सिनिक भीव और भी जादा खुबसुरत था सेला टॉप से 2-3 किलोमीटर पहले आपको रोट जैम के लिए 15-20 मिनिट तक रुखना पड़ सकता है इधर नया रोट कॉंस्ट्रक्शन या फिरोट मेंटेन का काम आमरे देश का बियारो टीम करता है इतना हाई एटिट्यूट में जिधर ऑक्सिजन लेबेल बहुत कम है इधर काम करना बहुत मुश्किल है बट हमारे देश का बियारो टीम चाहे जितना भी हाइट हो कोई भी मुश्किल रास्ता हो टीम हमेसा अपना बेस्ट पार्फोमेंस देता है बियारो बियारो एंट लोकल पीपल धिरंग से 62 किलोमेटर के बाद टाइम एक्रोस दो से धाई घंटे के बाद फाइनली वी हैव रिच्ट सेला पास एंड ए है 13,700 फीड हाइट सेला पास वाल्ट फेमास टावंगेट इधर पार्किन फेसलिटी वास्रूम फेसलिटी एंड फूट केंटिन फेसलिटी भी आपको मिल जाएगा सेला पास में आपको डिसमबर से एप्रिल तक स्नो देखने को मिल जाएगा वेलकम टू तावंग, वेलकम टू सीला पास यह मेरा लाइब का सेकेंड पासिस है मैं पहले गया था रोतंग पास, उसके बाद मैं आया हूँ एक उपसुरत तावंगेट डिजाइन, बूर्धिस्ट काल्चर और बूर्धिस्ट आर्किटेक्चर यूज हुआ है में गेट का लेप्ट हैं साइट में है, मेल फिमेल वास्रूम फेसिलिटी वास्रूम से थोड़ा आगे है भगवन सिवची का मंदीर इधर से जो भीव जो है ना, इधर का भीव सच में है, पूरा दिल खुश कर दिया में गेट का राइट हैं साइट में आर्मी कैंटीन है, आप इधर खाने पीने का चीज पर्चेस कर से में गेट का राइट हैं साइट में सीडी से चलके थोड़ा उपर है बुद्धी स्टैचू प्रजन है पुरा और उसका ठीक आगे है सीला लेक, उसका भी दिखाऊंगा और इधर दिखें कितने ज़्यादा स्वह है और उदर हमारा जो गाड़ी है वो इधर स्टैंड है और ये वेस्ट तावांग एंट्री का मूल गेट बद्धा में गेट में गेट के अंदर लेट एंट साइट में है और एक आर्मी केंटिल इधर केग, बिस्कीट, ड्राइफुट, फानी का बटल, मैगी और भी बहुत सरा खाने का आईटेम पार्चेस कर सकते हो एंट ये है फेमास सेला लेक सेला लेक के आगे एक छोटा सा लेक था जिसका पानी पूरा प्रोजेन था हम सब फ्रेंट लों कि इधर बहुत मस्ती किये बहुत सारा पिक्चर का लिट किया कहता है कि देखिए, कितना स्नौ है ये जो पुरा लेक है ना ये पुरा स्नौ से कबर है ये दिखता है पूरा स्नो से कबर है यह पूरा लेक अंदर पूरा पानी है पूरा पानी पूरा जम चुका है पूरा पानी ऐसे स्लिप करके आप ऐसे पूरा ऐसे जा सकते हो लेकिन आप इतर आओगे तो इतर जाने कर गसिस मत कीजिए क्योंकि लगता है कि उधर ज्यादा गायरा है तो एक्स्प्लोर करते रही है पूरे इंडिया को देखिए हमारे इंडिया हमारे वाल्ट में कितना खुब्चुरत कितना अच्छा अच्छा भैली है अभी तो हम है तेरा हाजार साथ सो फीट उपर सीला पास में और मेरा पीछे जो है एह है इंडियास मोस्ट सिला लेक जिसका आधा हिस्ता फूरा प्रोजेन है और एंडा हिस्ता पानी दिखा इत रहा है ऑर इढ़ा देखिए पूरा स्नोगावर है आपको अगर ऐसा स्नोह का मजा लेना है तो फिर आपको शिला पास में आना होगा धीके अब लोग वक लिए मैं स्नों लेकराया हू देखिए, स्नो सेला पास में हम लोग करीब आदा घंटा रोके लेकिन सेला लेक में नीचे नहीं गए क्योंकि आज हम लोगों को सेला से 73 किलोमेटर दूर तावंग जाना था टाइम इतना जादा नहीं था लेकिन सेला लेक इतना खुबसरत था हम लोग बीच रास्ते पे काड़ी रोके पीक लेने में बीजी हो गए सेला लेक किलो बीचे के लेकिन सेला लेक आ सेला पास्टु तावंग रास्ते पे कुछ वाटरफॉल है बट वाटरफॉल पूरा फ्रोजेन था सेला पास्ट से 20 किलोमीटर के बाद हम लोग रोके थे जस्मंदगर्ड वार मेमोरिया जस्मंद सिंग रावत का मेमोरिय में ये मेमोरियल का निर्मन हुआ टाइम जादा नहीं था इसलिए हम लोग उधर नहीं रोके सेला पास्ट से चार घंटे के बाद रात को कारिब 8 बजे हम लोग तावंग पहुँच गए फाइनली हम लोग तावंग पहुच गए नेक्स्ट वीडियो में मैं तावंग सिटी को एक्स्प्लोर करूँगा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कर्मेंट सेक्शन में जुरूर बताइए मिलेगी आपसे नेक्स्ट व्लोक में तब तक के लिए गुट बाई आप लोग बहुत अच्छा रहिए और खुस रही है आप लोग